अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Haq Mehar. आखिरकार विरसा अपने ससुराल पहुंच गई। वो वकार को किसी और का होने देना नहीं चाहती, इसीलिए तो वकार के पास पहुंच गई। जब विरसा यहाँ पर पहुंची, वकार को भी बहुत अच्छा लगा। उसकी तो खुशी का ठिकाना नहीं, लेकिन फिर भी किसी के सामने अपनी खुशी एक्सप्रेस नहीं कर सकता। अब यहाँ पर विरसा को पकड़ते हुए कमरे में ले आया, उसे सोफे के ऊपर पटक दिया और गुस्सा करने लगा, तुम्हें किसने कहा था यहाँ पर आओ? तुम जो इज्जत जो मान समझ कर यहाँ पर आई हो कि तुम्हें मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं। ये लोग तुम्हें जीने नहीं देंगे, तुम्हारी बहुत बेइज्जती होगी कि तुम खुद से आ गई। लेकिन विरसा को किसी भी इंसल्ट की कोई परवाह नहीं। अगर उसके यहाँ पर आने से उसका रिश्ता बच जाता है तो इससे बेहतर विरसा के लिए और कुछ भी नहीं। तो विरसा वकार से कहने लगी, मुझे जो ठीक लगा अपने रिश्ते को बचाने के लिए मैंने वो किया। अब वकार जो आपको ठीक लगता है आप वो कीजिए, आपको नहीं रोकूंगी, मना नहीं करूंगी। ऐसे में वकार काफ़ी परेशान हो गया कि विरसा रिश्ता बचाना चाहती है तो फिर मैं क्यों नहीं। ऐसे ही परेशानी की वजह से वो कुछ वक्त अकेले बैठना चाहता है और अकेले बैठ गया, जिसकी वजह से ज़ूबी से मंगनी नहीं हो सकी। ज़ूबी काफ़ी परेशान है। तो फिर मामू जान ज़ूबी को तसल्ली देते हैं कि तुम्हारी मंगनी तो वकार से ही होगी, तुम ज़रा हौसला करो। अब वकार जो कि परेशान हाल अकेला बैठा था तो ज़ूबी को मौका मिल गया। विरसा के पास आती है, उसे धमकाती है, चुपचाप यहाँ से चली जाओ वरना तुम्हारे साथ बहुत बुरा होगा। कितनी बेशर्म हो ना तुम, खुद से आ गई, हालांकि तुम्हारी रुखसती करवाने कोई नहीं गया। तो यहाँ पर विरसा कहने लगी, उनके निकाह में हूँ, उनकी बीवी हूँ, मेरा उन पर और उनका मुझ पर हक है। तुम होती कौन हो बोलने वाली, अभी तुम्हारी मंगनी भी नहीं हुई और तुम इस तरह से बोल रही हो और बातें मुझे कर रही हो। मैं तो उनके फिर निकाह में हूँ, बीवी हूँ, मैं जो चाहे कर सकती हूँ, हक है मेरा उन पर। ज़ूबी को मुंह की खाकर यहाँ से जाना ही पड़ेगा, लेकिन फिर हिम्मत नहीं हारेगी क्योंकि वो खुद हारना नहीं चाहती बल्कि विरसा को हराना चाहती है। ज़ूबी रोते रोते मामू और ममानी के पास चली गई, जिस पर मामू को काफ़ी गुस्सा आया। कमरे में आकर वो तो विरसा पर भड़कने लगे, तुमने क्या समझ रखा है, तुम यहाँ पर आ गई तो ये घर तुम्हारा हो गया, वकार तुम्हारा हो गया। तुम जैसे जो भाग कर लड़कियां आती हैं उनकी कोई इज्जत नहीं होती, ना ही घर में और ना ही माशरे में। और तुम जैसी बेबाक और हठ धर्म लड़की को मैं तो अपने घर में एक सेकंड के लिए बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए तुम्हें अभी के अभी यहाँ से जाना होगा, जहाँ से आई हो वहीं पर चली जाओ। विरसा जो यहाँ से नहीं जा रही थी तो ससुर साहिब ने तो अब बहू का हाथ पकड़ लिया और यहाँ से खींचते हुए बाहर निकालने लगे। लेकिन खैर यहाँ पर वकार ज़ोर से चीखते हुए अपने बाप को ऐसा करने से रोकेगा।
बाप तो एकदम से वकार को देखता रह गया, विरसा का हाथ भी छोड़ दिया। क्या कह रहे हो वकार तुम? मुझ पर क्यों गुस्सा कर रहे हो? इस लड़की को इस घर से निकाल बाहर करो। तो वकार विरसा को दूसरे रूम में जाने का कहता है ताकि वो अपने बाप से अकेले में बात कर सके। ऐसे में विरसा वकार की बात मानते हुए दूसरे रूम में चली गई, लेकिन फिर इनकी बातें भी सुनने लगी। तो वकार अपने बाप से कहने लगा, बीवी है वो मेरी, वो यहाँ पर आ गई तो क्या हुआ, उसका हक है मुझ पर, और अगर आपने उसको यहाँ से निकाला तो याद रखिएगा वो अकेली यहाँ से नहीं जाएगी, आपका बेटा, इकलौता बेटा उसके साथ जाएगा। अब तो यहाँ पर विरसा को अपने कानों पर यकीन नहीं कि वकार उसके लिए स्टैंड ले रहा है। क्या उसका यहाँ पर आना वाकई अच्छा साबित हो गया, उसका रिश्ता बच गया। दूसरी तरफ माँ तो बेटे की ये बातें सुनकर तड़प जाती है, नहीं वकार, ऐसे कैसे हो सकता है, तुम तो हमारे इकलौते बेटे हो ना, हमारा वाहिद सहारा। वो अपने शौहर को रोकेगी कि ऐसी हरकत मत करो, मैं अपने बेटे को खोना नहीं चाहती। तो यहाँ पर आहर कर माँ बाप हार मान चाहते हैं और वकार विरसा को लेकर अपने कमरे में चला गया। बाप को तो बहुत गुस्सा आया क्योंकि उसे लगता है कि उसकी भांजी का हक मारा जा रहा है। लेकिन विरसा वकार के साथ इस तरह से बहुत खुश है। विरसा को क्या मालूम कि उसके ऊपर अभी परेशानियों के कितने ज़्यादा पहाड़ टूटने वाले हैं। वकार सबकी नज़रों से बचाकर विरसा को अपने कमरे में तो ले आया, लेकिन यहाँ पर आकर विरसा से कोई रिश्ता नहीं रखना चाहता क्योंकि अभी उसके दिल से बदगुमानियाँ ख़त्म नहीं हुई। इसलिए तो सोफे पर लेट जाता है और विरसा से कहने लगा, तुम आराम से बेड पर लेट जाओ। लेकिन विरसा भला कैसे सो सकती है जब वकार इतना बेसुकून है, इतना बेआराम है। तो विरसा आराम से बेड पर नहीं सो सकती, बल्कि सारी रात उसके सामने टेबल पर बैठकर ही गुजार दी। वकार जब सुबह उठेगा, ये सब कुछ देखेगा तो अपने ही आप में शर्मिंदा होगा कि उसने शायद विरसा के साथ बहुत गलत किया। वकार दिल ही दिल में शर्मिंदा है, लेकिन विरसा के सामने अपनी शर्मिंदगी का इजहार नहीं करता, वरना विरसा को लगेगा कि वकार कमज़ोर पड़ रहा है, टूट रहा है। लेकिन विरसा हिम्मत करते हुए सुबह सवेरे उठकर नाश्ते की तैयारी करती है। यहाँ पर नाश्ता टेबल पर भी लगा दिया, लेकिन सुसर साहिब का तो मूड अभी भी ठीक नहीं। वो तो जूबी को ही वकार के साथ अब इमेजिन कर चुके थे, इस रिश्ते में ख्यालों में सोच ही चुके थे। लेकिन खैर ये दुनिया, ये ज़िंदगी ख्याली ज़िंदगी से तो बहुत दूर है, लेकिन यहाँ पर जूबी अभी भी वकार का पीछा नहीं छोड़ेगी। जैसे ही वकार नाश्ते से फ्री हुआ तो जूबी यहाँ पर टपक पड़ती है। रात की सारी बातों को भूल चुकी है, सिर्फ विरसा को अब नीचा दिखाना है। विरसा के सामने वकार के साथ ताल्लुक़ बनाना है और उसे अपनी तरफ माइल करना है।
वो वकार के साथ बैठकर घंटों बातें करती है। ऐसे में विरसा ही है जो उनके लिए चाय बनाती है और विरसा ये काम अच्छे से कर रही है ताकि वकार को कोई शिकवा ना हो और उसके दिल में विरसा के लिए जगह भी बन जाए। लेकिन जैसे ही वकार रूम में आता है तो विरसा अपनी नाराज़गी शो करती है, कोई बात नहीं करती, शिकवा नहीं करती, लेकिन मूड ऑफ करती है, जिससे वकार समझ जाता है कि ज़ूबी के आना विरसा को अच्छा नहीं लगा। ऐसे ही कुछ दिन गुजर गए, लेकिन वकार की बदगुमानियाँ हैं कि ख़त्म नहीं हो रही। तो विरसा को अंदाज़ा हो गया कि वकार चेक वाली बात पर खफा है, इसलिए अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए वकार को चेक वापस करने की कोशिश करती है, जो कि वकार वापस नहीं लेता और देखकर हैरान है कि इसके बाप ने तो कहा था कि विरसा ने चेक कैश करवा लिया, तो इसके पास चेक फिर कहाँ से आया। ये बात वकार को सोचने पर मजबूर करती है। लेकिन जो वकार ने चेक नहीं लिया, विरसा पर गुस्सा करता है तो विरसा चेक को फाड़ देती है कि शायद इसके बाद ही इसका रिश्ता ट्रैक पर आ जाए। लेकिन वकार चूंकि कानों का काफ़ी कच्चा है, इसलिए किसी की बात पर भी भड़क कर फ़ौरन से पहले विरसा के साथ बदसलूकी शुरू कर देता है, उसे टॉर्चर करने लगता है। विरसा सब कुछ बहुत ही हौसले से, हिम्मत से बर्दाश्त कर रही है। दूसरी तरफ मंसूर साहिब का हौसला और हिम्मत जवाब दे चुका है। जब वो अपनी बेटी को अपने घर में नहीं देखते तो फातिमा पर चिल्लाने लगे, आखिर तुमने उसे भगा दिया ना? तो फातिमा रोते हुए कहने लगी, मैंने नहीं भगाया, मुझे नहीं मालूम वो कहाँ गई, कब गई। तो अब तो मंसूर साहिब फातिमा को इस घर में रखना ही नहीं चाहते। दफ़ा हो जाओ तुम, अगर वो नहीं रही तो तुम भी नहीं रहोगी। उसे बुरी तरह से मारते पीटते हुए यहाँ से निकाल देते हैं। अब फातिमा को तो अपने भाई के घर ही आना है, जिस भाई के घर से वो अपनी बेटी के लिए निकल गई, सारे रिश्ते तोड़ गई थी। अब उसी भाई के घर ही तो फातिमा को वापस आकर रहना है। लेकिन अपनी बेटी की खुशी की खातिर वो ये सब कुछ भी कर रही है। तो फ्रेंड्स, आपको आने वाली एपिसोड का ये छोटा सा रिव्यू कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।